Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ लहसुनी पालक की रेसिपी। आपने आलू पालक और पालक पनीर की रेसिपी तो बहुत खाई होंगी, पर एक बार लहसुनी पालक खा के देखें, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। जब इसमें लहसुन का डबल तड़का लगता है तो पूरा घर इसके खुशबू से भर जाता है। तो आइए इसे बनाते हैं। यहाँ मैंने हाफ़ के जी पालक लिया है। ये पालक के पत्ते हैं, इसकी डंडियाँ मैंने काट कर अलग कर ली हैं। पालक को हम अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे। अब एक पतीले में हम एक लीटर पानी उबाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें पालक डाल देंगे। पालक को हम अच्छे से डिप कर देंगे। उसके बाद इसे हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट तक पका लेंगे। पकाने के बाद हम पालक को चिल्ड वाटर में डाल देंगे। चिल्ड वाटर में हम पालक को लगभग एक मिनट तक रखेंगे। उसके बाद इसे ग्राइंडर जार में डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारी पेस्ट थोड़ी दरदरी होनी चाहिए। पालक को चिल्ड वाटर में डालने से आप देख सकते हैं इसे पीसने के बाद पालक का कलर चेंज नहीं हुआ है। अब एक कढ़ाई में हम एक टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल गर्म कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे और इसे क्रैकल होने देंगे। ज़ीरे के क्रैकल होने के बाद हम इसमें पाँच से छः लहसुन की कलियाँ बारीक टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, जिसमें से एक को मैंने दो टुकड़ों में तोड़ लिया है। सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर कुछ देर तक भूनने के बाद आप देख सकते हैं लहसुन लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हम इसे हल्का कलर चेंज होने तक भूनेंगे। इसी बीच हम इसमें दो हरे मिर्च बारीक टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप हरे मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लें। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं प्याज लाइट ब्राउन कलर के हो गए हैं। अब हम इसमें दो टीस्पून बेसन डाल देंगे। इसे हम लो फ्लेम पर बेसन की खुशबू आने तक भून लेंगे। इसे डालने से हमारे पालक की ग्रेवी गाढ़ी होगी।
कुछ देर बाद बेसन की अच्छी खुशबू आने लगी है और झाग भी बनने शुरू हो गए हैं। इसका मतलब हमारा बेसन अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसे कुछ देर तक भून लेंगे। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर चॉप करके डाल देंगे। इसके साथ हम यहाँ स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसे लो फ्लेम पर टमाटर के सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। इसके लिए हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं और मसाले भी अच्छे से भुन गए हैं। अब जो पालक की पेस्ट हमने तैयार की है उसे हम यहाँ डाल देंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले Recipes की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लें। ये देखिए, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसे कुछ देर तक पका लेंगे। जार में जो पेस्ट लगे हुए हैं उसमें थोड़ा पानी डालकर उसे भी हम यहाँ डाल देंगे। हमें इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। सभी चीज़ों को मिक्स करके हम इसे ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। लगभग तीन मिनट हो गए हैं, आइए देखते हैं। ये देखिए हमारी पालक अब ऐसी हो गई है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। सभी चीज़ों को मिक्स करके हम इसमें दो टेबलस्पून दही डाल देंगे। ये फ्रेश दही है जिसे मैंने फेंट लिया है। दही को हम हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए कुछ देर तक पका लेंगे। ये देखिए दही डालने से पालक का कलर कितना अच्छा हो गया है। इसे एक से दो मिनट तक पकाने के बाद हम यहाँ हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। गरम मसाला पाउडर को मिक्स करके हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसे एक से दो मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे। दो मिनट बाद हमारी साग बनकर तैयार है। आइए अब इसका तड़का तैयार कर लेते हैं।
इसके लिए यहाँ मैंने तड़का पैन को गर्म कर लिया है। इसके बाद हम इसमें दो टीस्पून घी डाल देंगे। घी के गर्म होने के बाद हम इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे और इसे क्रैकल होने देंगे। इसके बाद हम इसमें 12 से 15 लहसुन की कलियाँ बारीक टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। लहसुन को हम लो फ्लेम पर लाइट गोल्डन होने तक पका लेंगे। यहाँ लहसुन को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है, तभी इसका फ्लेवर अच्छे से आएगा। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं लहसुन लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं। अब हम इसमें एक टीस्पून सफ़ेद तिल डाल देंगे। तिल को भी हम यहाँ कुछ सेकंड्स तक पका लेंगे। उसके बाद इसमें एक सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। इसे भी कुछ सेकंड्स तक पकाकर हम गैस ऑफ कर देंगे। अब आधा तड़का हम यहाँ साग में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस लहसुनी पालक बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि आपको ये कैसी लगी। आप इसे रोटी या फिर पराठे के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें। आइए अब इसे सर्व कर लेते हैं। जो तड़का हमने बचा कर रखे थे उसे भी हम यहाँ डाल देंगे। फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज की मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। जिसे पालक नहीं पसंद वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। मैं फिर मिलती हूँ एक नए डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।